आठ नवंबर, कार्तिक पूर्णिमा, देव दीपावली, बना दुर्लभ संयोग, महापूर्णिमा चंद्र ग्रहण गाय को खिला दें ये एक छोटी सी चीज़, रोड़पति से करोड़पति होने से कोई नहीं रोक सकता। दोस्तों, आठ नवंबर दिन मंगलवार को कार्तिक माह की पूर्णिमा है। इस पूर्णिमा को त्रिपुरारी पूर्णिमा और कार्तिक पूर्णिमा के नाम से भी जाना जाता है। इस दिन सभी देवी देवता धरती पर आकर दीपावली मनाते हैं, इसलिए इस दिन को देव दीपावली भी कहा जाता है। इस दिन स्नान करने का विशेष महत्व होता है, क्योंकि इसी दिन भगवान विष्णु ने मत्स्य अवतार लेकर धरती पर जीवन की रक्षा की थी, वेदों की रक्षा की थी। इसलिए कार्तिक पूर्णिमा पर स्नान करने से कई जन्मों के पाप नष्ट हो जाते हैं और भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से कष्टों से छुटकारा मिलता है। कार्तिक पूर्णिमा भगवान विष्णु जी के साथ साथ माँ लक्ष्मी जी को समर्पित होती है और इस बार यह पूर्णिमा मंगलवार के दिन है, यानी कि 8 नवंबर दिन मंगलवार। माँ लक्ष्मी जी की कृपा प्राप्त करने के लिए पूर्णिमा के दिन माँ लक्ष्मी की पूजा ज़रूर करें, साथ ही भगवान विष्णु जी की पूजा ज़रूर करें। पूर्णिमा पर भगवान लक्ष्मी नारायण का पूजन करने से भगवान लक्ष्मी नारायण की असीम कृपा प्राप्त होती है और घर में सुख समृद्धि बनी रहती है। इस कार्तिक पूर्णिमा पर चंद्र ग्रहण भी लगने जा रहा है, लेकिन यह एक आंशिक है, हालाँकि ये भारत में दिखाई देगा, इसलिए खासकर गर्भवती महिलाओं को विशेष सावधानी बरतनी है। सूतक काल माने और ग्रहण के जो नियम है वो ज़रूर आप माने। भारत के लगभग सभी राज्यों पर इसका दिखाई देगा, खासकर पूर्वी और उत्तरी राज्यों में ये दिखाई देगा। दोस्तों, ये हालाँकि जो चंद्र ग्रहण लगेगा ये कई देशों में दिखाई देगा और ये दोपहर दो बजकर उनतालीस मिनट से शुरू होगा और शाम सात बजकर सत्ताईस मिनट तक रहेगा। लेकिन भारत में साढ़े पाँच बजे से और छः बजकर उन्नीस मिनट तक ही रहेगा। जो मोक्ष का समय छः बजकर उन्नीस मिनट रहेगा, लेकिन समाप्ति का समय सात बजकर सत्ताईस मिनट पर होगा। ये एक लंबी अवधि का चंद्र ग्रहण होगा, इसलिए गर्भवती महिलाएँ और खासकर कोई भी हो, इसमें खाना वगैरह ना पकाएँ और खासकर जो नियम होते हैं सूतक काल के और ग्रहण काल में वो ज़रूर बरतें। दोस्तों, इसी दिन कार्तिक पूर्णिमा भी है और इसी दिन चंद्र ग्रहण भी लगने जा रहा है। आज की वीडियो में हम आपको पूर्णिमा के इस शुभ संयोग पर पड़ने वाला एक बहुत ही यानी कि आसान सा उपाय बताने जा रहे हैं। दोस्तों, शास्त्रों में बताया गया यह बहुत ही आसान और असरकारक उपाय है। इस उपाय को करने से भगवान श्री हरिविष्णु और माता माता लक्ष्मी जी की असीम कृपा प्राप्त होती है। धन संबंधी समस्याएँ दूर हो जाती है, दुर्भाग्य सौभाग्य में बदल जाता है, बिगड़े काम बनने लगते हैं, चारों ओर से धन लाभ होता है, हर क्षेत्र में सफलता मिलती है। इस उपाय को करने से भगवान श्री हरिविष्णु माँ लक्ष्मी जी की कृपा से सभी कष्ट, दुख, पीड़ाएं इनसे मुक्ति मिलती है।
दोस्तों, इस उपाय को सही प्रकार से करने के लिए आप हमारे इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो आइए दोस्तों, जानते हैं उपाय के बारे में। उपाय करने के लिए स्नान करके स्वच्छ वस्त्र धारण करें। दोस्तों, पूर्णिमा पर आप यानी कि खासकर पीले रंग का या फिर आप चाहें तो भगवान विष्णु जी के पसंदीदे जैसे कि पीले वस्त्र का आप यानी पहने, खासकर नीले और काले वस्त्र इस दिन ना पहने। इस दिन किसी पवित्र नदी में स्नान करना अत्यंत पुण्यकारी माना जाता है। पूर्णिमा पर स्नान करने से सभी प्रकार के पापों से मुक्ति मिल जाती है। अगर आप किसी पवित्र नदी में स्नान करने नहीं जा सकते तो अपने घर पर ही स्नान के जल में गंगा जल डालकर मिलाकर उससे अवश्य स्नान करें। ऐसा करने से आपके बिगड़े काम भी बनेंगे और पाप भी धुल जाएंगे और आपको भगवान लक्ष्मी नारायण की कृपा प्राप्त होगी। आपको सकारात्मक ऊर्जा महसूस होगी। स्नान करने के बाद पीले रंग के वस्त्र धारण करें। पीले रंग के वस्त्र पहनकर पूजा करने से भगवान विष्णु जल्द ही प्रसन्न हो जाते हैं। मंदिर को साफ सफाई भी कर लें। पूजन करने के बाद भगवान का श्रृंगार करें। पूजन के समय एक शुद्ध घी का दीपक जलाएं। दीपक के नीचे थोड़ा सा साबुत चावल रखें। दीपक की ज्योति को भगवान का स्वरूप माना जाता है, इसलिए दिए जलाने के बाद दीपक को नमस्कार जरूर करना चाहिए। फिर एक सुगंधित धूपबत्ती जरूर जलाएं। अब आप भगवान गणेश जी के, भगवान विष्णु जी को, माता लक्ष्मी जी को प्रणाम जरूर करें। माँ लक्ष्मी जी को कुमकुम से तिलक करें। और भगवान श्री हरि विष्णु जी को आप हल्दी से तिलक करें। हल्दी भगवान श्री हरि विष्णु जी को अति प्रिय है। अब अब आप एक साफ गुदे हुए यानी कि आप आटा पहले ले लें, साफ़ सुथरा आटा ले लें, फिर उसको गूंद लें अच्छी तरह से साफ पानी से, फिर उसकी एक रोटी तैयार कर लें, तैयार रोटी बना लें। ध्यान रखें रोटी में नमक नहीं डालना है। अब इस रोटी को एक प्लेट में रख लें, किसी पात्र में रख लें। इस रोटी पर शुद्ध घी लगाएं। एक पात्र में थोड़ा सा गुड़ और चुटकी भर हल्दी भी रख लें। भगवान विष्णु को इस दिन गुड़ घी का भोग जरूर लगाएं, मिश्री का भोग लगाएं। फिर इस रोटी में गुड़ घी और थोड़ी सी मिश्री और हल्दी शक्कर आप रख लें, चुटकी भर हल्दी रख लें और या फिर आप चाहें तो थोड़ा सा काला तिल भी रख सकते हैं। इसके बाद आप भगवान श्री हरि विष्णु माँ लक्ष्मी जी को एक तुलसी का पत्ता अर्पित करें। फिर भगवान से भोग स्वीकार करने की प्रार्थना करें। दोस्तों, तुलसी के पत्तों के बिना भगवान विष्णु भोग स्वीकार नहीं करते हैं। तुलसी के पत्ते के बिना भगवान श्री हरि विष्णु का पूजा अधूरा होता है, इसलिए आप भगवान श्री हरि विष्णु जी को तुलसी का पत्ता जरूर अर्पित करें। फिर उनको यानी उनके नामों का उच्चारण करें। ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का एक सौ आठ बार जाप करें। फिर ओम विष्णु में नमः इस मंत्र का भी जाप करें। फिर माता लक्ष्मी के मंत्र का जाप करें, ओम महालक्ष्मी नमः। फिर आप इस रोटी में जो आपने गुड़ घी और थोड़ी सी हल्दी और मिश्री रखी है और काले तिल रखे हैं, इसे ले जाकर आप गाय को चुपचाप खिला दें।
गाय को खिलाते समय आप गाय से प्रार्थना करें, प्रणाम करें, उनको झुककर प्रणाम करें, तीन बार परिक्रमा करें। गाय को प्रेम से खिलाइए और अपनी प्रार्थना ज़रूर बोलिए। जो भी आपकी प्रार्थना है, जो भी आपकी मनोकामना है, गाय के सामने बोले, क्योंकि गाय में समस्त देवी देवताओं का वास होता है। तैंतीस करोड़ देवी देवताओं का वास होता है गाय में। गाय को रोटी खिलाने से इस दिन कार्तिक पूर्णिमा के दिन विशेष लाभ होता है। सारे पाप दोष नष्ट हो जाते हैं। घर में सुख समृद्धि का वास होता है। घर में खुशहाल जीवन जीने का मौका मिलता है। जीवन सुखी हो जाता है। कार्य में चली आ रही परेशानियाँ दूर हो जाती है। कई जन्मों के पाप नष्ट हो जाते हैं। तो गाय को इस दिन आप यानी एक मुट्ठी घास ले लें, उसमें एक रोटी, थोड़ी सी हल्दी, थोड़े से घी और गुड़ रखकर भी आप गाय को चुपचाप खिला दें। फिर देखें कैसे चमत्कार होता है। रोडपति भी बन जाते हैं, करोड़पति। जन्मों की गरीबी दूर हो जाती है, घर से गरीबी छूमंतर हो जाती है और घर में सुख समृद्धि बनी रहती है। कभी भी धन की कमी नहीं होती है। भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी कृपा हमेशा सदैव बनी रहती है। घर में धन का आगमन सदैव बना रहता है, धन के स्रोत सदैव बने रहते हैं और गरीबी तो बहुत ही दूर ही चली जाती है, साथ ही रोड़पति भी बन जाते हैं, करोड़पति। व्यापार के मामले में काफ़ी लकी रहते हैं, व्यापारियों के लिए काफ़ी शुभ रहता है। हर क्षेत्रों से आपको विशेष सफलता प्राप्त होती है। आमदनी के स्रोत बढ़ते हैं, कार्य क्षेत्र में अधिक से अधिक धन लाभ होता है। कुछ महत्वपूर्ण सफलताएँ मिल जाती है। भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी कृपा से गाय को इस दिन जो घर की सबसे पहले रोटी बने वो ज़रूर खिलाएँ। गाय को इस दिन रोटी खिलाने का विशेष महत्व, खासकर इस दिन गुड़, घी और काले तिल के बने लड्डू रोटी में रखकर ज़रूर खिलाएँ। इससे भी बहुत शुभ माना जाता है, लाभ होता है। भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी का स्वयं कृपा प्राप्त होती है। घर में सुख समृद्धि का वास होता है, घर से गरीबी तो कोसों दूर चली जाती है। इस दिन गाय को आप चाहें तो थोड़ा सा खीर बना लें। देखिए, खीर भी इस दिन पूर्णिमा की तिथि है, खीर का बहुत महत्व है, इसलिए इस दिन खीर का भोग माता लक्ष्मी जी को ज़रूर लगाएँ। भगवान विष्णु जी को खीर का भोग लगाएँ। खीर बनाकर और माता माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु जी को खीर का भोग लगाने के बाद एक रोटी ले लें। रोटी में खीर रखकर गाय को खिला दें तो सोने पे सुहागा। माँ लक्ष्मी दौड़ी चली जाती हैं। माँ लक्ष्मी जी जैसे ही आप खिलाएँगे आपको खुद चमत्कार देखने को मिलेगा। तो इस प्रकार से ये उपाय ज़रूर करें। माँ लक्ष्मी कृपा बरसेगी, गौ माता की कृपा बरसेगी, भगवान विष्णु की कृपा बरसेगी। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय माँ लक्ष्मी।